इस वक्त की बड़ी खबर इंदोर से आ रही है जोहाँ पर इंदोर विधान सभाइक के विधायक संचे शुकला का बड़ा बयान सामने आया है विधायक ने भाजपा पर गंबेर आरुक लगाते हुए खरीद फरोग की बात कहीं है 2018 में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी वरतमान सरकार नोटो की सरकार है कॉंग्रेस ने 15 महीने की सरकार में जो काम किया भाजपा वो काम 15 साल में भी नहीं कर पाई जो भाजपा में शामिल हुए उनको मंतरी बना दिया केंदर में जोतरा अदिति सिंधिया को मंत्री बना दिया, राज्य में कॉंग्रिस छोड़ कर गए थे, उनको मंत्री बना दिया वर्तमान सरकार नोटो की सरकार है वोटो की सरकार कॉंग्रिस थी जनका बिकना था वो चले गए 2018 में टिकट नहीं मिल गया था जनता ने कॉंग्रिस के लिए उनको चुना था करोडो रुपए लेकर भाजपा में शामिल हुए थे अब 2030 में उनको टिकट नहीं मिलेगा अंदर हमार विधायत इंसे मन्तरी मना दिया ये नोठों की शचारी याब बॉटक बॉटक सरकार कमनला की शरकार थी तो कम आलाइन शरकार ने पंदरा मिन दिखाया 15 साल में गर विसकार इसतना वो वह गया है बात हो या करजे की माफ हो या बिजली की बात हो या कन्या की वह बात हो हर चीज में कमनलाज जीन करके दिखाया जो यह आस्ता नहीं कर पाए तो इसलिए नोटु सरकाल बन गई है जिसको जाना था वो लोग चले अब कोई नहीं बचा अब कांग्रेस के साथ में जिसको बिखने के बाद अब 18 वह टिकट भी नहीं मिलेगा क्यों टिकट नहीं मिलेगा क्योंकि उनका मालूम है उनने लेकर बाड़ी शेंच करी है वो जनता ने उनको कांग्रेस के लिए चुना था पंतु भातिन ते बाड़ी शेले जनता जवाब एकी बाड़ी थी पांच साल में एक बार मुका आता है 2023 में मूतोर जवाब देगी और सरकार कांग्रेस की बनेगी